पिछली बार वाला लिंक आपने अच्छा दिया थे इसलिए हमने आज फिर से बुलाया आपने ज्यादा बढ़ेगा निए 95 को पर जाएगा इंटेंशन मत लीजे चिंता मत कीजे तो हमने का यह अच्छी बात करती है निए को बुलाओ पिछली बार इनफाक्ट जब लिंक दिया थे तब कच्छा दिया थे तब कच्छा दिया थे पांच महीने के उचाएगा था यह सता सी अठासी के आज फासी और वहां से हमने करेक्शन आता हुआ देखा है चौदा तारीक को अच्छी खासी स्ट्रेंथ थे और उसके बहुत सारे कारण भी थे आई एकी रिपोर्ट आई थी कि आप रिकॉर्ड लेवल्स पर डिमांड बनता देखेंगे उपेक की तरफ से आउटपट कटोटी की बात हुई थी तो वो सारे फैक्टर से जो स्ट्रे क्रूड हो या हमारे माकेट में MCX क्रूड आज भी 100 रुपए नीचे खुला है और पिछले 4-5 चेडिंग सेशन में घरेलू बाजार में कच्छे तेल ने 400-400 रुपए गवाएं हैं उपरी स्तरों से और 4 हफतों में जो एक तरफा वीकली राइस थी अब वो भी नेगेटि को मिले हुआ क्या है डॉलर इंडेक्स स्ट्रेंथन होता देखा 102 के पास है लेकिन डॉलर इंडेक्स को ये मजबूती कहां से मिली है दर असल हमने देखा है कि अमेरिकी फेड की तरफ से बहुत सारे फेड प्रेजिडेंट्स की तरफ से जो लगातार बयान निकल कर आ रहे वो इस तरफ इशारा कर रहे है कि अभी भी इंफलेशन को लेकर चंता है अभी भी यहाँ पर जो ब्याशदरें है उसमें वृद्धी की जो इन्होंने एक बीड़ा उठा रखा था वो तुरंत अभी खतम होता हुआ नहीं दिखेगा ऐसा नहीं है कि अभी आपको एक ही र दिमांड घड़ने का एक डर उत्पन हो गया अमेरिका में रिसेशन आ सकती है मंदी का खतरा बन सकती है ऐसी बहुत सारी हमने रिपोर्ट भी चाहे इन्टरनाशनल एजफ एनजी एजफी हो यह बहुत सारे रिपोर्ट्स निकलकर आई हैं इंटरनाशनल फ्रंट पर वह इ इतनी भी developing economies हैं उनमें growth slowdown का खतरा बना हुआ है तो ये सारे underlying factors हैं जो कच्छे तेल में demand को लेकर चिंताएं उत्पन कर रहे हैं और in fact इसका classic case तो हम यहीं देख सकते हैं कि तीन हफते बाद कच्छे तेल के weekly inventories में भारी भरकम गिरावट आई 46 lakh barrel की लेकिन पूरी तरह से उस को लेकर चंता बनी है और अब यहां पर अमेरिकी federal reserve क्या करेगा उसी पर सबकी निगाहें टिकी हैं जिसके कारण हमने देखा है कि जो funds भी हैं fund managers भी है वो इससे हाथ अपने पीछे खीच रहे हैं एक और development Russia की तरफ से हुआ है उस पर जादा लोगों ने ध्यान नहीं दिय जो इसके western ports हैं वहाँ पर जो oil की loading है वो 4 साल के hyper चली गई है वो भले ही बात कर रहे हैं कि हम output कटोती करेंगे लेकिन दूसरी तरफ से अपने shipments भी बढ़ा रहे हैं 24 लाक बैरल प्रति दिन इसमें अप्रेल के महीने में वृद्धी की संभावना है मैंने कुछ जानकारो से बात की वो मान रहे हैं कि आप छोटी अबदी में समझ के चलिए कि यहाँ पर sideways to negative trade दिखेगा 80 डॉलर एक बार ब्रेंट छू सकता है घरेलू बाजार में और 100 रुपय का correction 63-100 तक आ सकता है लेकिन वापस से 85-86 डॉलर पर कच्छा तेल जाएगा और वहीं पर टिकने की स आप कह सकते हैं मीडियम टर्म में 87-89 डॉलर का यहाँ पर एक strong resistance बन गया है 87-89 यह रुकावट की जगह है और इसको पार करना कच्छे तेल के लिए मुश्किल होगा यह अच्छी ख़बर हमें बता रहे हैं वापस 85-85 तर आ सकता है मुश्किल है सर 77-87 डॉलर एक broader range मारके चल रहे हैं लेकिन 80 के नीचे टिकेगा ने क्योंकि supply को लेकर सर बहुत सारे concerns है काफे कम कर दी है उनने supply बहुत ज़ादा कम कर दी है और supply tightness की in fact stand chart की report आई है वो record demand oil demand की बात कर रहे हैं और हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि hurricane season शुरू होगा अमेरिका में जून से नवंबर के बीच में बता रहे हैं कि इस बार इतना तीवर नहीं रहेगा लेकिन फिर भी तब maintenance के लिए बंद हो जाते है and of course china उनका जो throughput है refinery throughput वो record high levels पे चला गया है तो यह सारे factors हैं जो तेल को बहुत नीचे भी नहीं ले जाएंगे चले यह आपके लिए कच्छे तेल पर पूरा का पूरा action